दोस्तों सुवागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेक वी सुल्विशन में आज हम आपको बताएंगे कि जो आधार से जो पेन से आधार लिंक की जो डेट है वो बढ़ गई है इसका हम अफिसियल नोटिफिकेशन आपको बताएंगे और साथ-साथ तरीका सिखाएंगे किस तरह हम आधार को पेन लिंक करते हैं यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेए अगर आपने सब्सक्राइबर कर ले आए तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अब इसके लिए हम को इसा भी ब्रावजर ओपन करते हैं तो यहाँ प लेटेस्ट अपडेट फर मॉर डेटेल्स इसके लिए हम यह लेटेस्ट अपडेट पर क्लिक करेंगे यहां पर तो यहां पर हमको जो लेटेस्ट न्यूज है वो दिखाए देगी क्या सच में गवर्मेंट ने डेट अपडेट कर दी गई है यह फिर अफ़वा चल रही है इसके लिए हम फ़ड़ सा वेट कर लेते हैं साइट ओपन हो रही है अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर रेफर प्रेस रिलिज लिखा हुआ है हम इस पर क्लिक करते हैं तो एक PDF डाउनलोड होता है यहाँ पर आप फ़ड़ सा वेट कर लेते हैं यहाँ पर लिखा है कि लाज़ डेट फ़र लिंकिंग पेन आधार एक्स्टेंड और यहाँ पर लिखा हुआ है कि 30 जुन 2023 के पहले पहले आपको आधार से पेन लिंक कराना है नहीं तो आपका पेन इन ऑपरिटिव कर दिया जाएगा इसके लिए किस तरह से चेक करते हैं हम इसमे स्रोल डाउन करते हैं तो आपको यहाँ पर लिंक दीखेगी हम इस पर किलिक करते हैं स्वेसे असम मेगाले यह जम्मू कश्मीर उनको आधर से पेंड करने की कोई आश्चता नहीं है अब हम आपको चेक करके बताएंगे कि आपका किस तरह से चेक करना है आधर से पेंड लिंक है या नहीं है इसके लिए हम सिंप्ली यहां पर पेंड नंबर इंपुट करते हैं इसके बाद यहां पर validation है, हम इस पर click करते हैं, चलिए हम आपको दिखा देते हैं, हमने यहां पर information संबिट किये, तो आप देखेंगे यहां पर लिखाओ, your pain is already linked to given आधार number, मतलब हमारा pain आधार कार्ट से already linked है, और किस तरह से link नहीं है, वो आपको status भी दिखा देते हैं, हम इसको close करते हैं यहां से, अब हमने दूसरा यहां पर आधार और pain डाला है, तो आप देखेंगे यहां पर pain not linked with आधार, please click on link आधार, link to link your आधार with pain, यानि यह pain आधार से link नहीं है, link करने के लिए हमको यहां पर simply click करना है, किस तरह से link करते हैं और चादान फिल करते हैं, ह यह अगले वीडियो में बताएंगे, तब तक के लिए बने रहे हमारे वीडियो पर, वीडियो में अन तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,